नमस्कार किसान भाइयों, farming tech and review channel में आपका स्वागत है। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे 2.4 डी अमीन साल्ट अट्ठावन प्रतिशत एस खरपतवार और 2.4 डी इथाइल एस्टर खरपतवार के बारे में, और साथ ही बात करेंगे गेहूं में जंगली जौ के खरपतवार के बारे में। जो किसान भाई चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले खेती किसानी से जुड़ी सही जानकारी देखने के लिए। सबसे पहले बात करते हैं 2.4 डी अमीन साल्ट अट्ठावन प्रतिशत एस फार्म के बारे में, जो पानी में सक्रिय रूप से घुलने वाला या मिलने वाला केमिकल्स होता है, जो एसिटिक एसिड होता है। 2.4 डी एमिन साल्ट अट्ठावन प्रतिशत एस बिना गैस वाली खरपतवार होती है, जिसका उपयोग गेहूं, गन्ना और मक्का में चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार को नियंत्रण में करने के लिए उपयोग किया जाता है। बिना गैस वाली अमीन साल्ट अट्ठावन प्रतिशत उन्हीं खरपतवार को नियंत्रण में करती हैं जो स्प्रे करने पर इसके संपर्क में आते हैं। जिस खरपतवार पर यह गिरती है उस पर इसका अच्छा रिजल्ट है और जो खरपतवार बच जाते हैं उस पर इसका कम रिजल्ट मिल पाता है, इसलिए इसका समान रूप से स्प्रे करें। अब बात करते हैं 2.4 डी इथाइल एस्टर अड़तीस प्रतिशत के बारे में। यह भी पानी में सक्रिय रूप से घुलने वाला केमिकल्स होता है। 2.4 डी इथाइल एस्टर में गैस होती है जो प्लांट में इथाइल गैस छोड़ती है। इसका उपयोग भी गेहूं, गन्ना और मक्का में चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार को नियंत्रण में करने के लिए यूज़ किया जाता है। 2.4 डी इथाइल एस्टर उन सभी खरपतवारों को नियंत्रण में कर लेती हैं जो खरपतवार इसके संपर्क में नहीं आते हैं या स्प्रे करते समय बच जाते हैं। उन सभी खरपतवारों पर इस इथाइल गैस फैल जाती है और आसानी से नियंत्रण में कर लेती है। इसका स्प्रे जिस प्लांट में करे उस प्लांट के पास दूसरी अन्य कोई फसल नहीं होनी चाहिए। दो मीटर की दूरी तक यह उस फसल पर भी दुष्प्रभाव डाल सकती है या हानि पहुंचा सकती है। इस बात का विशेष ध्यान रखें। एमिन साल्ट और इथाइल एस्टर दोनों के साइड इफेक्ट की बात करें तो एमिन साल्ट का कम है और इथाइल एस्टर का ज़्यादा है। साथ ही प्राइस की बात करें तो एमिन साल्ट अट्ठावन प्रतिशत तीन सौ तीस रुपये लीटर और इथाइल एस्टर अड़तीस प्रतिशत दो सौ अस्सी रुपये लीटर की प्राइस है। डोज की बात करें तो पंद्रह लीटर पानी में पचास एम एल का घोल बनाकर स्प्रे कर सकते हैं। अब बात करते हैं जंगली जौ के नियंत्रण के बारे में, जो क्लोडिनाफाप प्रोपरगिल पंद्रह प्रतिशत डब्ल्यू पी में आता है, जो पानी में आसानी से घुलने वाला पाउडर होता है। यह 20 ग्राम का पाउच आता है। इसे इथाइल एस्टर या एमिन साल्ट के साथ 15 लीटर पानी में बिना फाड़े पूरा पाउच डालना है, क्योंकि इसमें प्लास्टिक नहीं सोल्यूबल होता है जो पूरा गल जाता है। इसकी प्राइस की बात करें तो 20 ग्राम का पाउच पैंतीस रुपये इसकी प्राइस है। यदि जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और एक बात का विशेष ध्यान रखना है, पाउच को सिर्फ गेहूं में यूज़ करना है।